Hey guys, welcome back. आज की रेसिपी है Winter Special और वो है Sarso Ka Saag और makke ki roti। तो आज मैं यहाँ पे आपको Sarso Ka Saag बनाना बताऊंगी, वो भी सबसे इजी वे में। तो इसके लिए आपको चाहिए सरसों और पालक। सरसों से आधी क्वांटिटी आप पालक ले लीजिए और वन फोर्थ क्वांटिटी आप इसमें ऐड करेंगे बथुआ की। अब इन सब सब्जियों को आप दो तीन बार पानी से अच्छी तरह साफ़ कर लीजिए और उसके बाद आप इन्हें रफली चॉप कर लीजिए। यहाँ पे मैंने सरसों को अच्छे से धो के और रफली चॉप किया है। पालक और बथुआ को भी मैंने रफली चॉप करके रख लिया है और इसके साथ में मैंने दो हरी मिर्च और दो तीन लहसुन की कलियों को काट कर रख लिया है। अब इन सभी सब्जियों को कुकर में डालकर आधे ग्लास पानी और थोड़े से नमक के साथ आप इसे चार से पाँच विसिल के लिए पका लीजिए। कुकर के ठंडा होने के बाद एक मैशर की हेल्प से आप इसे पाँच छः मिनट के लिए अच्छे से मैश कर लीजिए, तो ये सारी सब्ज़ी एक साथ हो जाएगी। और अब हम इसमें ऐड करेंगे दो बड़े चम्मच मक्के का आटा, जो इसे एक अच्छी बाइंडिंग देगा और इसका टेस्ट भी बढ़ जाएगा। मक्के का आटा डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स करके साइड में रख लीजिए। अब एक पैन में तेल गरम कीजिए और उसमें डालिए ज़ीरा। ज़ीरा भूनने के बाद आप इसमें ऐड करिए बारीक कटी हुई प्याज। प्याज को हमें पिंक होने तक भूनना है। प्याज के पिंक होने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट और इसे फिर से कुछ दो तीन मिनट के लिए पकाएंगे। अब एक एक करके हम इसमें सारे ड्राई स्पाइसेस ऐड करेंगे। तो सबसे पहले आप इसमें डालिए आधी चम्मच हल्दी, एक चम्मच धनिए का पाउडर और एक चम्मच लाल मिर्च का पाउडर। लाल मिर्च की क्वांटिटी आप अपने टेस्ट के हिसाब से चेंज कर सकते हैं। इसके बाद अब इन सबको अच्छे से मिक्स करिए और इसमें थोड़ा सा पानी डालकर इसे दो तीन मिनट के लिए और कुक करिए। इससे इसका मसाला अच्छी तरह पक जाएगा। मसाले के अच्छी तरह पक जाने के बाद आप इसमें बारीक कटे हुए टमाटर डाल दीजिए और अब हमें टमाटर को पूरी तरह गल जाने तक पकाना होगा। टमाटर के पक जाने के बाद आप इसमें जो Sarso Ka Saag हमने बना के रखा था उसे इसमें मिला दीजिए और साथ ही साथ आप इसमें नमक डालिए और इसके बाद इसे कुछ आठ दस मिनट के लिए हम पकाएंगे। क्योंकि आपने इसमें ऐड किया था मक्के का आटा तो उसे पकने में थोड़ा टाइम लगेगा, तो इसे कम से कम आठ से दस मिनट के लिए लो फ्लेम पर पकने दें।
दस मिनट बाद इसमें एक बड़ा चम्मच घी ऐड करिए और साथ में ऐड करिए एक चम्मच गरम मसाला और इसे अच्छे से मिक्स करके एक मिनट पकाने के बाद आप इसे सर्व कर सकते हैं। तो ये देखिए हमारा Sarso Ka saag बनके तैयार है। आप इसे गर्मा गर्म makke ki roti के साथ सर्व करें। Thanks for watching.